हेलो फ्रेंड, नमस्कार। तो चलिए आज बनाते हैं curd rice. वैसे तो curd rice एक साउथ इंडियन रेसिपी है, लेकिन आजकल पूरे भारत में बहुत ही स्वाद के साथ में खाई जाती है। Curd rice गर्मियों के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होती है, क्योंकि इसमें मिला है दही, जो कि आपके शरीर को रखेगा ठंडा, माइंड को रखेगा कूल कूल। तो curd rice बनाने के लिए मैंने क्या-क्या इस्तेमाल किया है, चलिए देखते हैं। तो curd rice बनाने के लिए मैंने बॉयल किए हुए चावल ले लिए हैं। यहाँ मैंने एक कटोरी दही ले लिया है, आधा कटोरी मैंने दूध ले लिया है और साथ में तड़का मारेंगे, इसलिए मैंने कड़ी पत्ता, राई के दाने, साबुत लाल मिर्च, चना दाल और जीरा और देसी घी लिया है, जिसे हम तड़का मारेंगे। तो सबसे पहले मैं जो बॉयल किए हुए चावल हैं, आपको चावल को पहले से बॉयल कर लेना है, उनको ठंडा कर लेना है। गर्म चावल में आपको दही ऐड नहीं करना है। और यहाँ मैंने एक कटोरी पहले दही ऐड कर दिया है दो कटोरी चावल में, और उसके बाद आधा कटोरी दूध इसको ऐड कर दिया है। ऐड करने के बाद में मैंने इसमें ऐड किया है नमक स्वाद अनुसार, और इसको कम से कम आधा घंटे के लिए एक प्रॉपर पैलेस में ढक कर रख देना है, जिससे हमारे चावल जो है अच्छे से, दही जो है अच्छे से मिल जाने चावल में। अच्छे से मिला देने के बाद में इसको ढककर रख देना है। आधा घंटे के बाद में आपको तड़का मारना है। तो सबसे पहले आपको भी बर्तन ले सकते हैं। तो यहाँ मैंने एक छोटा सा फ्राई पैन ले लिया है और उसमें डाला है देसी घी। आप कोई भी तेल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। जब आपका ऑयल गर्म हो जाता है तो उसमें हम डालेंगे जीरा, मस्टर्ड सीड्स यानी सरसों के दाने। हल्का सा सौटे हो जाने के बाद में अब मैं इसमें चने की दाल और जो साबुत लाल मिर्च है उनको ऐड कर दिया है और उसके बाद डालेंगे हम कड़ी पत्ता। जैसे हल्का सा ये सौटे हो जाते हैं, चने की दाल हल्की सी भुन जाती है आपकी, क्रिस्पीपन आ जाती है चने की दाल में। इसको थोड़ा सा अच्छे से भूनना है चने की दाल, क्योंकि यदि कच्ची रहेगी तो आपके दांतों में लगेगी। तो इसको हल्का क्रंची कर देना है दाल को। तो यहाँ हमारा ये देखिए जो तड़का वाला मसाला था ये भुन चुका है। और भुन जाने के बाद में अब मैं जो दही डाल के चावल रखा हुआ था मैंने आधा घंटे के लिए, तो उसमें ऐड कर देंगे तड़के को। यहाँ मैंने तड़के को मिला दिया है। आप चाहें तो इसमें जो धुली उड़द की दाल होती है वो भी ऐड कर सकते हैं और ड्राई फ्रूट भी डाल सकते हैं आप, काजू है, किशमिश है, ये ऑप्शनल है, आप चाहें तो इसमें ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ मैंने तड़का जो मारा था वो डाल दिया है चावल में और अच्छे से मिला देंगे इसको।
मिला देने के बाद में आप इसको सर्व कर सकते हैं। एक ये नया टेस्ट आएगा, बहुत ही अच्छा लगता है इसे खाने में, बहुत ही स्वादिष्ट लगता है। इसमें एक साउथ आपको टेस्ट मिलेगा, south Indian taste. So friend, ये हमारा Curd rice बन के तैयार हो चुका है। यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करते रहिए और बेल आइकन घंटी जरूर दबाइए, जिससे आपको नए नए नोटिफिकेशन मिलते रहें। जो मैं नए वीडियो डालूंगा उसको आपको नए नए नोटिफिकेशन मिलते रहेंगे। Thank you for watching. Enjoy curd rice, एकदम कूल, एकदम मस्त। Thank you for watching.